हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं CT vs जोहानिसबर्ग के बीच में जो मैच खेला जाने वाला है साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का मैच नंबर सेवन। इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं, पूरा वीडियो देखेंगे तो खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में आपको प्रॉपर इन्फो और गाइडेंस शेयर की जाएगी। और इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आता है आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो कि आपकी फैंटेसी टीम के लिए काफ़ी अहम साबित हो सकता है, तो वो सारी चीज़ें आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे बताया जाता है बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। ये मैच खेला जाएगा केप टाउन के ग्राउंड पे। केप टाउन का ग्राउंड होता किस प्रकार से, ओवरऑल यहाँ पे देखेंगे 148 का एवरेज स्कोर है, सबसे ज़्यादा बार डेढ़ सौ के बिलो ही स्कोर गया है 19 बार। डोमेस्टिक लीग की बात कर रहे हैं। अब इस टूर्नामेंट में दो मुकाबले खेले गए, दोनों मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम जीती है। 147 फर्स्ट इनिंग का तो 149 सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर है। 18 विकेट पेसर्स ने लिए तो स्पिनर्स ने तीन विकेट लिए। यानी यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आता है जो अभी रिसेंट के दो मैचेस खेले गए कि न्यूट्रल विकेट है, थोड़ा पेसर्स को एडवांटेज है। बट अगर आप रिसेंट तीन मैचेस देखेंगे जो 2020 में खेले गए थे तो यहाँ पे रन्स बनते हुए आपको दिखेंगे, ठीक है। बट अभी जो रिसेंट के तीन मुकाबले, दो मुकाबले अभी हमने देखे उसमें रन्स नहीं बने, वो ऑलमोस्ट 140 टू 150। बट देखो रन्स बन सकते हैं अगर बल्लेबाज अच्छा खेले तो, बल्लेबाज के लिए हार्ड विकेट नहीं है। बट अभी के लिए आप जो मोस्ट रिसेंट मैचेस है न्यूट्रल विकेट मान के चलो, प्लस पेसर्स के लिए थोड़ा एडवांटेज जो कि यहाँ पे भी था, ठीक है। अब देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड मिलेगा नहीं। Twelfth Man App पे साइन अप नहीं किया है तो कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। क्यों साइन अप करना चाहिए, लोएस्ट एंट्री फीस है, लॉन्ग टर्म तक पैसे बचाएगा, गिव अवे कॉन्टेस्ट आते रहते टाइमली। जैसे कभी आपके पास पैसे नहीं है तो आप यहाँ पे गिव अवे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके फ्री में पैसा अर्न कर सकते हो और उस अर्न किए हुए पैसे को इंस्टेंटली विड्रॉल भी कर सकते हो, जिसका आपको मैं अगर आपको जैसे कि हाँ इंस्टेंट विड्रॉल कर सकते हो, जो कि आपके कमाए हुए पैसे आपके पास आ जाएंगे। और चूँकि लोएस्ट एंट्री फीस है यहाँ पे, तो आप यहाँ पे डिपॉजिट करके भी खेल सकते हो। कुछ डिपॉजिट ऑफर आपको यहाँ पे दिखेंगे, उनमें से आप कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करेंगे तो उसके जस्ट नीचे लिस्टेड होगा जो अमाउंट बोनस, वो आपको मिल जाएगा, जो कि 300% है आपके डिपॉजिट अमाउंट का। और उस आ, जो बोनस आपको मिलेगा वो आप यूज़ कर लोगे बड़े इजी तरीके से, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा बोनस यूज होता है up to twenty percent even smaller leagues में भी, एक लीग में तो आपका बोनस यूज़ हो जाएगा, आपका बोनस व्यर्थ नहीं जाएगा। तो साइन अप कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अब देखो दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देखो, यहाँ पे केप टाउन ने दो मैच खेले हैं, एक जीते हैं एक हारे हैं। जोहानिसबर्ग की टीम ने भी दो मैच खेले हैं, एक जीते हैं एक हारे हैं। यहाँ पे थोड़े लेफ्ट हैंडर्स हैं, तीन लेफ्ट हैंडर्स थे, तो जो ऑफ स्पिनर हैं फेरारा और यहाँ पे हेंड्रिक्स, ये लोग लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया, बट अगर ये लोग टिके रहे लेफ्ट हैंडर्स तो बॉलिंग डाल सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और यहाँ पे मैक्सिमम राइट हैंडर्स है तो left arm orthodox George Linde ये थोड़ा अच्छा खासा बॉलिंग डाल सकते हैं। ये कुछ चीज़ें हैं जो आप ध्यान दे सकते हो। सिटी की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, Brevis, Roelofsen, RV Dussen, Sam Curran, Linde, Rashid Khan, Ollie Stone और जोफ्रा आर्चर। अब देखो यहाँ पे क्या है कि रोलफसन ने लास्ट मैच में बावन रन की पारी खेली। लास्ट मैचेस के ऐसे ही जो आप स्कोर देख सकते हो, ओली स्टोन अभी तक छः विकेट ले चुके हैं। सबका स्कोर्स देख सकते हो लास्ट मैच का। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालता है और कहाँ पे बॉलिंग डालता है, सैम करन, आर्चर और ओली स्टोन पावर प्ले में। डेथ में Jofra Archer, Ollie Stone, Sam Curran और रशीद खान। रशीद खान सत्रह ओवर लाते हुए दिख सकते हैं। अब देखो यहाँ पर जो इनकी टीम के लिए पूरे चार ओवर डालता है वो कौन कौन है, जोफ्रा आर्चर, रशीद खान ये और ओली स्टोन, ये लोग का आप मान के चल सकते हो पूरे चार ओवर डालेंगे। उसके अलावा चांसेस जो रहते हैं सैम करन के, लिंडे के, चूँकि सामने राइट हैंडर्स है तो ये एकमात्र स्पिनर है तो पूरे चार ओवर डालते हुए दिख सकते हैं। इसके अलावा डुआन जेंसन शेयर कर सकते हैं। अब ये शेयर करेंगे लिंडे, तब डुआन जेंसन शेयर कर सकते हैं या वो डुआन जेंसन के खाते में जुड़ जाएगा जो भी ओवर का होगा, ठीक है। तो इस तरीके से लोग ओवर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अब इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन किया, जैसे रोलेप्सन हो गए। उसके बाद यहाँ से लिविंगस्टोन अगर खेलते तो इनका स्टैट्स देखो, बॉलिंग से बैटिंग से हर एक प्लेयर का आपको डिटेल में ऐसे ही स्टैट्स देखने मिलेगा। मैं अभी जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे भी डिस्कस करूँगा ये चीज़ें, इसलिए मैं अभी यहाँ पे आपको सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि जो येलो कलर से मेंशन है उनका स्टैट्स अच्छा है तो उन पर फोकस करते हुए चलो, ताकि आपको पता रहे कि हाँ किस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है किस प्लेयर का नहीं है, आगे और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें देखते हुए चलना। इसके अलावा कोई भी अपडेट आता है, कोई भी फर्दर ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फो जो आपकी टीम के लिए काफ़ी अहम साबित हो सकता है, तो वो टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है। चूँकि बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फो मिल जाएगी। अब जोहानिसबर्ग की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है जेम Janneman Malan, Reeza Hendricks, Faf du Plessis, Ferreira, Seifert, Garton, Alzarri Joseph. Lizaad Williams भी इंपॉर्टेंट है, मैं निशान लगाना भूल गया। अब देखो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है, Janneman Malan flop, Reeza Hendricks flop, Faf du Plessis कुछ खास नहीं कर पाए, तो इनकी टीम का टॉप ऑर्डर फ्लॉप ही हो रहा है, बट कभी ना कभी तो अच्छा करेंगे क्योंकि क्वालिटी प्लेयर है। लास्ट मैच इसके परफॉर्मेंस आप देखते हुए चल सकते हो। अब इनकी टीम के लिए जो कौन कहाँ पे बॉलिंग करेगा, कितने ओवर की बॉलिंग करेगा, तो गार्टन और Joseph, Lizaad Williams power play में, जोसेफ और लिजार्ड विलियम्स डेथ में। अब देखो यहाँ पर जो इनकी टीम से अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालता है वो कौन कौन है। एक तो है यहाँ पे सॉरी जोसेफ, ठीक है। उसके बाद इनकी टीम से आप देखेंगे तो लिजार्ड विलियम्स, अगर पूरे ये लोग बीस ओवर डालेंगे, लास्ट मैच में नहीं हुआ था, अगर पूरे बीस ओवर डालेंगे तो लिजार्ड विलियम्स ये लोग आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिख सकते हैं। बाकी फंगिसो भी डाल सकते हैं। अब जो प्लेयर्स बचे हैं जैसे ग्रेगोरी हो गए, गार्टन हो गए, सेफर्ड हो गए, ये लोग ओवर शेयर करते हुए दिख सकते हैं। इवन अगर सामने लेफ्ट हैंडर्स टिके हुए हैं, बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो रीजा हेंड्रिक्स और फरेरा जो कि दोनों ऑफ स्पिनर है, तो ये भी गेंदबाजी डाल सकते हैं। लास्ट मैच में गेंदबाजी नहीं डाली थी इन्होंने, ठीक है, चूँकि लास्ट मैच में दस ही ओवर में इनका गेम भी खत्म हो गया था इसलिए, बट जब सामने लेफ्ट हैंडर टिके रहेंगे तो ये दोनों आपको बॉलिंग डालते हुए भी दिख सकते हैं, तो ये चीज़ें ध्यान रखना। अब इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो। फरेरा का स्टैट्स अच्छा है, Reeza Hendricks, Faf du Plessis, Harry Brook का भी अनअवेलेबल है, यानेमन मलान, एल डुप्लो, इन लोगों का स्टैट्स अच्छा है। ओवरऑल इनके मोस्टली प्लेयर्स का स्टैट्स अच्छा ही है। आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो जैसे ये है बॉलिंग से, ये बैटिंग से, इस तरीके से आप स्टैट्स इनका पढ़ सकते हो हर एक प्लेयर का, ठीक है। अब जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे स्टैट्स भी डिस्कस करेंगे, इसलिए मैं अभी आपको सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि स्टैट्स पे फोकस करो, किसका अच्छा है किसका नहीं है, बाकी बाद में तो हम जानेंगे ये सारी चीज़ें डिटेल में। अब इनका थोड़ा वेन्यू स्टैट्स देख लो, चूँकि हेड टू हेड रिकॉर्ड तो मिलेगा नहीं। तो सिटी की तरफ से जो स्कोरर है आरवी डूसे और डेवल्ड ब्रेविस यहाँ पे अच्छा स्कोर किए हुए हैं। जोहानिसबर्ग से यानेमन मलान दस मैच में पैंतीस की एवरेज से रन है। इसके बाद रीजा हेंड्रिक्स, काइल वेरेनियन और फाफ डु प्लेसिस, इन लोगों का रिकॉर्ड यहाँ पे इस ग्राउंड पे काफ़ी अच्छा है। इसके बाद अगर बॉलिंग से बात करें तो यहाँ ऑलिस्टन का रिकॉर्ड अच्छा है, ब्योरन हेंड्रिक्स का रिकॉर्ड अच्छा है, आर्चर का रिकॉर्ड अच्छा है, यहाँ से सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इनके प्लेयर बैटल देख लो, लिविंगस्टोन अभी खेल नहीं रहे, सेफर्ड ने इनको दो बार आउट किया, बाकी सब एक एक बार आउट हुए हैं। कुछ खास चीज़ें हैं नहीं जिससे कंक्लूजन निकले, जिससे आप लोग आ, कुछ टीम में चेंजेस वगैरह कर पाओ। फाफ डु प्लेसिस का देखना थोड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। रशीद खान के सामने उनतालीस गेंदों में तीन बार सिर्फ पच्चीस रन बनाए। रबाडा अगर खेलते तो इनको अट्ठाईस गेंदों में तीन बार, सैम सैम करन ने इनको पंद्रह गेंदों में दो बार आउट किया, उनतीस रन देकर। तो इन दोनों से थोड़ा बचना पड़ेगा फाफ डु प्लेसिस को। बाकी नीचे कुछ खास है नहीं जो मैं आपको बताऊं। बाकी अब हम चलते हैं टीम बनाने, वहाँ पे देखते हैं इन सारी चीज़ों का ऑब्जर्वेशन करते हुए हम एक बेस्ट टीम बनाने की कोशिश करेंगे। कीपिंग सेक्शन में रोलेप्सन बेटर ऑप्शन रहेंगे आपके लिए, आ, क्योंकि देखो क्वालिटी वाइज देखा जाए तो रिकल्टन भी बेटर है, बट विकेट कीपिंग रोलेप्सन कर रहे हैं और क्वालिटी वाइज जो मैंने आपको बताया रोलेप्सन थोड़े बेटर हैं रिकल्टन से। रिकल्टन ओपन कर रहे हैं, अगर देखो कीपिंग के लिए ये मेंशन किए जाते हैं तो आप इनको भी कंसीडर कर सकते हो, बट वैसे देखा जाए क्वालिटी वाइज तो रोलेप्सन थोड़े बेटर, इसलिए मैंने इनको लिया है। फरेरा थोड़ा नीचे आ रहे हैं बल्लेबाजी करने, तो एक रिस्क रहेगा कि बल्लेबाजी करने मिले ना मिले। अगर इनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज चल गए जो अभी तक नहीं चले तो फिर शायद इनको कम खेलने का मौका मिले, और मैंने इनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज को लिया है, that's why मैंने इनको नहीं लिया। अगर आप इनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों में से नहीं ले रहे हो, आ, मतलब किसी दो को भी या एक दो को मिस कर रहे हो इंपॉर्टेंट प्लेयर को, तब आप इनको ले सकते हो। इवन फर्स्ट बल्लेबाजी में आप कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि बल्लेबाजी आएगी तो हिट कर सकते हैं, अच्छा रिकॉर्ड है। एक चीज़ और है कि ये गेंदबाजी भी डाल सकते हैं, ऑफ स्पिन सामने लेफ्ट हैंडर्स मौजूद है, तो फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी आए तो बल्लेबाजी भी आ सकती है, सेकंड इनिंग में गेंदबाजी भी डाल सकते हैं। बट अभी के लिए मेरी टीम में जगह नहीं बन पाई है। बैट्समैन सेक्शन में डेवल्ड ब्रेविस है, क्वालिटी प्लेयर है, पावरफुल हिटर है, बट एक प्रॉब्लम इनके साथ रहती है जो कि इनकंसिस्टेंसी की, जैसे एक मैच में चले एक मैच में नहीं चले, इस तरीके की प्रॉब्लम है। But most of the time देखो ऐसे पावरफुल हिटर होते हैं वो अच्छा खासा पावर प्ले में रन बटोरते हैं, तो आप इनको लेके जा सकते हो, पार्ट टाइम गेंदबाजी डाल सकते हैं।
Faf du Plessis quality player हैं, बट इनका भी वही हाल रहा है पिछले कुछ मैचेस से, उतना अच्छा फॉर्म नहीं दिखा है। और मैंने आपका इनका थोड़ा कमजोरी भी दिखाया था, सामने वाले बॉलर्स के सामने ये स्ट्रगल करते हैं, चाहे वो सैम करन हो, चाहे वो कगिसो रबाडा हो, चाहे वो रशीद खान हो, थोड़ा स्ट्रगल करते हैं। बट एज अ प्लेयर देखो, ऐसे प्लेयर्स जो क्वालिटी प्लेयर होते हैं वो अपनी जो कमजोरियों पे लगातार इंप्रूवमेंट करते रहते हैं, तो वो सारी चीज़ें इसलिए मैं नहीं मानता हूँ क्वालिटी प्लेयर्स के लिए। That's why मैं इनको बैक भी कर रहा हूँ। उसके बाद रीजा हेंड्रिक्स और याने मनाल यानेमन मलान का भी यही हाल है, इन लोगों का भी रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, बट अभी क्या है कि दो मैच में ऐसे प्लेयर्स को जज नहीं कर सकते जिनका अभी पिछले कुछ महीनों पिछले कुछ महीनों में फॉर्म लगातार इनका करियर बेस्ट फॉर्म दिखा है रीजा हेंड्रिक्स का, तो इनको मैं ड्रॉप करने नहीं कहूँगा। इवन ये भी गेंदबाजी कर सकते हैं, ऑफ स्पिनर सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं। उसके बाद यानेमन मलान को लिया है, टेक्निकल बैट्समैन है, क्वालिटी प्लेयर हैं, थोड़ा समय देते हैं फिर पारी को बिल्ड करते हैं, तो इस टाइप के प्लेयर्स पे भरोसा जल्दी हो जाता है। That's why मेरी टीम में आरवी डूसे भी उसी टाइप के प्लेयर हैं, बट लास्ट के कुछ मैचेस में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया है। स्मॉल लीग के अच्छे ऑप्शन है, मेरी टीम में अभी जगह नहीं बनी है। अगर देखो आप Faf du Plessis, Reeza Hendricks और यानेमन मलान में से किसी एक को ड्रॉप करना चाहते हैं तो फर्स्ट बल्लेबाजी में उनमें से किसी एक को ड्रॉप करके आप फरेरा को ले सकते हो, ये आपकी चॉइस है। मैंने इनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज लिए हैं, it means ये लोग रन्स बनाएंगे, then इनकी बल्लेबाजी नहीं आएगी फरेरा की, ज़्यादा बल्लेबाजी नहीं आएगी, इसलिए मैंने उनको नहीं लिया। बाकी पॉट गिटर थोड़ा नीचे आते हैं, अदरवाइज बल्लेबाज और मतलब ये ऑलराउंडर हैं जो कि बॉलिंग भी डाल लेते हैं, बट यहाँ गेंदबाजी तो मिलेगी नहीं, बट बल्लेबाजी थोड़ी नीचे है, इसलिए मैं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं। सेफर्ट को ले सकते हो, हो सकता है थोड़ा ओवर शेयर करें लेकिन बॉलिंग जरूर डालेंगे और बैटिंग से अच्छी हिटिंग कर सकते हैं। फर्स्ट गेंदबाजी में हम इनको ही लेंगे लिंडे की जगह पे, ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखना। आ, सैम करन मस्ट पिक रहेंगे कोई भी इनिंग में, एनी टाइम प्रमोशन हो सकता है बल्लेबाजी से प्लस गेंदबाजी से, डेथ में गेंदबाजी करने आ सकते हैं और अभी इनका बेस्ट फॉर्म चल रहा था, आपने देखा होगा वर्ल्ड कप में, तो मस्ट पिक। उसके बाद लिंडे सामने राइट हैंडर्स की भरमार है और ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और अपनी टीम की एकमात्र स्पिनर है, तो मैं पूरे चार ओवर की एक्सपेक्टेशन रख रहा हूँ, खास करके जब इनकी टीम सेकंड बॉलिंग करेगी तब, ठीक है। उसके अलावा फर्स्ट बल्लेबाजी में रन्स भी अच्छे खासे बना लेते हैं, अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, ठीक है, तो इनको लिया हुआ है। डुआन जेंसन ओवर कर सकते हैं, अगर ये डेथ में आते तो मैं फिर भी सजेस्ट कर देता, बट अभी के लिए नहीं कर रहा हूँ। लेवस ग्रेगोरी ये बल्लेबाजी नीचे करने आ रहे हैं और नीचे क्या करने आ रहे हैं मतलब ठीक ठाक पोजीशन है मिडल ऑर्डर में, प्लस बॉलिंग से श्योरिटी नहीं है, कभी बॉलिंग मिल भी सकती है नहीं भी मिल सकती है, इसलिए मैं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं। बट एक्सपीरियंस वाइज देखेंगे तो बहुत अच्छे प्लेयर हैं, टी ट्वेंटी ब्लास्ट का अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, डेथ में गेंदबाजी भी वहाँ पे करते थे, बट यहाँ पे तो गेंदबाजी मिलने पे ही दिक्कत है, इसलिए मैंने छोड़ दिया है। अल्जारी जोसेफ, जोफ्रा आर्चर, इन दोनों को मैं मस्ट पिक कहूँगा, चाहे कोई भी इनिंग हो, फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, विकेट टेकिंग बॉलर है और दोनों दोनों में से जिसकी भी फर्स्ट बॉलिंग आती है उसको वीसी भी बना सकते हो। ऑल स्टोन देखो ये उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है और उतने ख़राब भी नहीं है, डिसेंट बॉलर है जो ऑन एन एवरेज एक विकेट लेके चलता है, लेकिन अभी क्या है कि इनका फॉर्म बहुत बेटर चल रहा है, अभी दो मैच में छः विकेट ले चुके हैं, इसलिए लेके जा रहा हूँ। बाकी फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी आए तो आप इनको ज़रूर लेके चलना, सेकंड इनिंग में गेंदबाजी आए आप छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, हालांकि लास्ट मैच में इन्होंने चार विकेट लिया सेकंड इनिंग में ही, बट वो एक देखो कभी-कभी प्लेयर्स का करियर का जो फॉर्म है वो निकल के आता है। जैसे बीबीएल में भी आपने देखा होगा एक मैच में थॉमस रोजर्स ने चार विकेट ले लिया था सेकंड इनिंग में, पाँच विकेट। चलो वो तो फिर भी विकेट टेकिंग बॉलर थे, बट ये थोड़ा सा कॉम्प-, मैं कंपैरिजन नहीं कर रहा हूँ, मैं जस्ट आपको बता रहा हूँ। ये सेकंड इनिंग में आप छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, हर बार ये चार विकेट नहीं लेके जाएंगे जिस तरीके से इनका प्रीवियस रिकॉर्ड है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अ, बाकी रशीद खान का फॉर्म बीबीएल से उतने अच्छा नहीं है, इसलिए मैंने छोड़ने का रिस्क ले लिया है इनको। बट देखो ये कभी भी विकेट लेके जा सकते हैं, गुच्छे में रन्स भी बना सकते हैं, और अब तो कप्तान है तो रन्स भी बना सकते हो। अगर ऑली स्टोन की टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करेगी तो मैं मोस्ट प्रोबेबली राशिद खान को ही लेके जाऊंगा। ऑली स्टोन को छोड़ने का मैं रिस्क ले सकता हूं, बट आप मत लेना, आपका बजट अगर अच्छा नहीं है तो। उसके बाद फंगीसो थोड़े डिसेंट ऑप्शन रहेंगे, गार्टन भी डिसेंट ऑप्शन रहेंगे, रन्स भी बना सकते हैं, बट ओवर का श्योरिटी नहीं है और कहाँ पे बॉलिंग डालेंगे वो भी श्योरिटी नहीं है, इसलिए मैंने इनको छोड़ दिया। लिजार्ड विलियम्स अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करेगी तो मैं इनको ज़रूर लेके जाऊंगा, क्योंकि डेथ में आ सकते हैं, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। बट अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करेगी तो इनको छोड़ के या तो मैं गार्टन को या रशीद खान को लेके जा सकता हूँ, ये चीज़ें ध्यान रखना। नीचे रबाडा खेलने रहे, खेलेंगे तो मस्ट पिक, और कोई ऑप्शन खेल नहीं रहा है। तो अभी के लिए जो टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी सैम करन, वाइस कप्तानी जोफ्रा आर्चर। अगर जोसेफ की टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो मैं इनको वीसी दे दूंगा, बाकी आप फाफ डु प्लेसिस को भी दे सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम में यानेमन मलान, रिजा हेंड्रिक्स, रशीद खान और Dewald Brevis, even George Linde को भी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा ट्रम्प पिक के तौर पे देखो यानमन मलान, आरवी डूसे, गार्टन, डियोन जॉनसन और जॉर्ज लिंडे को भी जोड़ देना, तो ये भी आपके लिए ट्रम्प पिक का काम करेंगे ग्रैंड लीग में। इवन स्मॉल लीग में भी अगर आप रिस्क टेकर हो तो आप लेके जा सकते हो इनमें से, सिचुएशन जैसे मैंने एक्सप्लेन किया उसके अकॉर्डिंग। बाकी इस टीम को स्मॉल लीग में ही आप यूज़ कर सकते हो, बाकी ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना, उसकी टीम आपको खुद बनानी पड़ती है। जो ये ट्रम्प पिक दिया गया है उसके अकॉर्डिंग आप, जैसे मैंने आपको वीडियो में डिस्कस किया है, सजेस्ट किया है, इस तरीके से इस सिचुएशन में आप प्लेयर्स को रोटेट कर सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंग रोटेट करके आप अपनी टीम बना सकते हो ग्रैंड लीग की। बाकी इस टीम में कुछ भी चेंज होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, कमेंट सेक्शन में भी लिंक मिलेगा, जुड़ जाना। और वीडियो पसंद आया, कुछ भी सीखा हो तो एक लाइक जरूर करना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।